नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Dhananjay Mishra. दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे एक नवंबर से संबंधित महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में। तो आइए इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुमंगल पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, उड़ीसा। अभी हाल ही में उड़ीसा सरकार ने सुमंगल नामक पोर्टल का शुभारंभ किया है। इस पोर्टल का मुख्य उद्देश्य है अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन का लाभ उठाने में लोगों का मदद करना। अब उड़ीसा ने स्टार्ट किया है तो उड़ीसा के बारे में देख लेते हैं। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं। उड़ीसा के राज्यपाल गणेशी लाल हैं। उड़ीसा में लोकसभा सीटों की संख्या 20 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 10 है, विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ सैंतालीस है और उड़ीसा में कुल 30 जिले हैं। चिल्का झील, सिमलीपाल नेशनल पार्क और भीतरकनिका नेशनल पार्क ये भी आपका उड़ीसा में ही स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में सब्जियों के निश्चित आधार मूल्य वाला पहला राज्य कौन बना है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, केरल। अभी हाल ही में केरल सब्जियों के निश्चित आधार मूल्य वाला पहला राज्य बना है। इसमें सब्जी का आधार मूल्य लागत मूल्य से 20% अधिक निर्धारित किया गया है। अब केरल ने स्टार्ट किया है तो केरल के बारे में देख लेते हैं। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन हैं। केरल के राज्यपाल आरिफ अहमद खान हैं। केरल में लोकसभा सीटों की संख्या 20 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 9 है, विधानसभा सीटों की संख्या 140 है और केरल में कुल 14 जिले हैं। साइलेंट वैली, पेरियार वन्य जीव अभयारण्य ये भी आपका केरल में ही स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवा अधिवक्ता कल्याण कोष का शुभारंभ किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, तमिलनाडु। अभी हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने युवा अधिवक्ता कल्याण कोष का शुभारंभ किया है। इसमें होता क्या है कि नए अधिवक्ताओं को शुरुआती दौर में कई प्रकार के चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, तो उनको मदद के लिए इस पोर्टल का शुभारंभ तमिलनाडु सरकार के द्वारा किया गया है।
इसमें तीन हजार रुपये प्रति माह जो है कि मासिक वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा। अब तमिलनाडु ने स्टार्ट किया है तो तमिलनाडु के बारे में देख लेते हैं। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी हैं। तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित हैं। तमिलनाडु में लोकसभा सीटों की संख्या उनतालीस है। राज्यसभा सीटों की संख्या अठारह है। विधानसभा सीटों की संख्या 235 है और तमिलनाडु में कुल बत्तीस जिले हैं। भरतनाट्यम ये जो है कि तमिलनाडु का प्रमुख नृत्य है और अन्नामलाई टाइगर रिजर्व ये भी आपका तमिलनाडु में ही स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने धरणी पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, तेलंगाना। अभी हाल ही में तेलंगाना सरकार ने धरणी नामक पोर्टल का शुभारंभ किया है। भूमि और संपत्ति के पंजीकरण के लिए इस पोर्टल को जो है कि तमिल तेलंगाना सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब तेलंगाना ने लॉन्च किया है तो तेलंगाना के बारे में देख लेते हैं। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव हैं। तेलंगाना के राज्यपाल तमिलसाई सौंदरराजन हैं। तेलंगाना में लोकसभा सीटों की संख्या सत्रह है। राज्यसभा सीटों की संख्या सात है। विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ उन्नीस है। विधान परिषद के सीटों की संख्या छियालीस है और तेलंगाना में कुल तैंतीस जिले हैं। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर study with Dhananjay Mishra search करके भी आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में विश्व की पहली वैज्ञानिक पुस्तक बाय बाय कोरोना का विमोचन किसने किया है? तो इसका सही उत्तर है option number B, Anandiben Patel. अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने बाय बाय कोरोना नामक पुस्तक का विमोचन किया है। यह पुस्तक डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव के द्वारा लिखा गया है और इस पुस्तक में कोरोना वायरस के कारण तथा इसकी जो सावधानियां हैं उसका वर्णन किया गया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न है, हाल ही में केशु भाई पटेल का निधन हुआ है, यह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, गुजरात। अभी हाल ही में केशु भाई पटेल का निधन हुआ है, यह गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री थे। यह उन्नीस सौ पंचानवे में कुछ महीनों के लिए तथा उन्नीस से 2001 तक गुजरात के मुख्यमंत्री रहे थे। अब इनका निधन हो गया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में कहाँ पर प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट का शुभारंभ हुआ है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, इंदौर। अभी हाल ही में इंदौर में प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट का शुभारंभ हुआ है। शहर को सिंगल यूज वाले प्लास्टिक से मुक्त करने के लिए इसका शुभारंभ किया गया है। यह प्रतियोगिता 45 दिनों तक चलेगा और इसमें चार टीम बनाया गया है। इंदौर लगातार चार बार स्वच्छता सर्वेक्षण में टॉप पर रहा है और इसको बरकरार रखने के लिए फिर से जो है कि प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट का शुभारंभ वहां पर किया गया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, जापान। अभी हाल ही में जापान ने 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। अब जापान ने किया है तो जापान के बारे में देख लेते हैं। जापान की राजधानी टोक्यो है। जापान की मुद्रा येन है। जापान के प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा हैं और जापान के संसद को डायट कहा जाता है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है, हाल ही में नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर है option number B, Yashvardhan Kumar Sinha. अभी हाल ही में यशवर्धन कुमार सिन्हा नए मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं। यह जो है कि बिमल जुल्का का स्थान लेंगे। केंद्रीय सूचना आयोग का स्थापना 12 अक्टूबर 2005 को हुआ था और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न है, हाल ही में वर्ल्ड सोरायसिस डे कब मनाया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 29 अक्टूबर। अभी हाल ही में 29 अक्टूबर को वर्ल्ड सोरायसिस डे के रूप में मनाया गया है और वर्ल्ड सोरायसिस डे 2020 का थीम है इन्फॉर्म्ड। एक बार फिर से वर्ल्ड सोरायसिस डे 2020 के थीम को दोहराते हैं तो थीम है इन्फॉर्म्ड। आइए अब कल का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया है। तो कल का प्रश्न था कि हाल ही में साद अल हरीरी किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं? तो इसका सही उत्तर था ऑप्शन नंबर बी, लेबनान। अभी हाल ही में साद अल हरीरी लेबनान के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं।
और इस प्रश्न का सही उत्तर देने वालों का नाम इस प्रकार है: रितु ओझा जी, रविकांत जी, जितेंद्र कुमार जी, सर्वेश काजी जी, अमित कुमार जी, आशीष सिंह जी, संदीप जी। आइए अब आज का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो आज का प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुनंदा सम्मान का स्थापना किया है? तो इसका ऑप्शन दिया गया है और इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा तथा दोस्तों में शेयर कीजिएगा। उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको आसानी से समझ में आई होगी, किसी प्रकार के कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा होगा। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा, ताकि मेरे द्वारा दी गई जितनी भी महत्वपूर्ण वीडियो की अपडेट होती है वो आप तक सही समय पर और आसानी से पहुंचता रहे। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।